नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको General Awareness की सारी कंटेंट मिलने वाली है। बस आप लोगों को करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखना है, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके और आप लोग जो है एंजॉय कर सकें वीडियो को। तो फिलहाल आप लोग देख रहे हैं HAL में जो रिक्रूटमेंट निकली है डिज़ाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का, उसका लेक्चर नंबर ये 40 है। दोस्तों, इससे पहले के लेक्चर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से सारे लेक्चर देखना है और अपना नोट्स भी साथ में बनाते चलना है, जिसको आप रेगुलर समय पर रिवाइज कर सकते हैं। पीडीएफ 20 लेक्चर तक के आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दिया गया है आंसर के साथ। इसको ज्वाइन करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एग्जाम डेट देखिए 24 और 25 अप्रैल को है, इसी को ध्यान में रखकर आप लोग को अभी तैयारी करते रहिए। क्वेश्चन है कि हु रोट द पंचतंत्र। तो देखिए पंचतंत्र इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको पुस्तक है और इसको लिखा है विष्णु शर्मा ने। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको कि विष्णु शर्मा की कृति क्या है, तो पंचतंत्र या फिर पंचतंत्र को किसने लिखा है, तो विष्णु शर्मा। क्वेश्चन है कि Agra fort was built by, यानी कि आगरा किला किसके द्वारा बनाया गया था। तो आगरा किला मीन्स आगरा में लोकेटेड है, ये ताजमहल से करीब 2.5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, इसको आपको पता होना चाहिए। और इसको बनवाया था अकबर ने। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। देखिए अकबर ने इसको काम स्टार्ट किया था 1565 के अराउंड, लेकिन इसको कंप्लीट किया था उसके ग्रैंडसन शाहजहां ने। तो इसका आपको इस तरह से ध्यान रखना। और ये बेहद ही खूबसूरत आपको किला देखने को मिला, आगरा किला। क्वेश्चन है कि automobile exhaust lead to the poisonous pollutant, यानी कि ऑटोमोबाइल का इस तरह से आपने देखा होगा कि धुआं पीछे से निकलता है। तो देखिए ये बेसिकली अनवांटेड जो पॉल्यूटेंट होते हैं उसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलते हैं। तो देखिए करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा, यानी कि ऑटोमोबाइल निकास पर एक जहरीले प्रदूषक जो निकलता है वो होता है कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका सिंबल होता है सीओ। क्वेश्चन है कि the Gir national park and the Sasan Gir sanctuary of the Gujarat are the only wildlife sanctuaries in India that have. तो देखिए गुजरात में जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है यानी कि गिर नेशनल पार्क है और सासन गिर अभ्यारण्य है, भारत में एकमात्र वन्य जीव अभ्यारण्य है जो किस, जो किसके लिए फेमस है। तो दोस्तों वो फेमस है आपको एशियाटिक लायंस के लिए। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा, यानी कि गिर के लिए जो फेमस, यानी कि गिर जो फेमस है वो है एशियाटिक लायन के लिए। और देखिए गिर नेशनल पार्क के बारे में जानिए, ये तलाला गिर इन गुजरात में लोकेटेड है। इस तरह से आपको एशियाटिक लायन के लिए फेमस है। तो और 1965 में ही इसको इस्टेब्लिश किया गया था। एरिया है 1412 स्क्वायर किलोमीटर।
क्वेश्चन है कि name the first person from the Bollywood to feature on the cover of the Time magazine. तो टाइम मैगजीन एक प्रतिष्ठित मैगजीन है, इसमें जो फीचर्स होते हैं तो फेमस पर्सनालिटी को ही फीचर किया जाता है इस जो टाइम मैगजीन है उसके कवर पेज पे। तो पहले बॉलीवुड के व्यक्ति कौन है जो इस टाइम मैगजीन के पत्रिका पर प्रकाशित हुई ही? तो ये आप देख रहे हैं, ये है परवीन बाबी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी सही होगा, परवीन बाबी। इनको 1976 में कवर पेज पे मौका मिला था। तो ध्यान रखिएगा 1976 में परवीन बाबी फर्स्ट बॉलीवुड के पर्सनालिटी थे जिनको टाइम मैगजीन के कवर पेज पे फीचर किया गया था। क्वेश्चन है कि the Sino Indian border conflict was a war between China and India that occurred in, यानी कि सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इंडिया और चाइना के बीच जो वार हुआ था वो कब हुआ था, तो 1962 में हुआ था। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा, 1962। अब देखिए इस जो लड़ाई हुई थी उसमें इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं कि कौन प्राइम मिनिस्टर थे, कौन प्रेसिडेंट थे, कौन यहाँ पर आर्मी के जनरल थे। तो आपको बताता हूँ यहाँ पर आपको एक एक करके। तो देखिए भारत और चीन के बीच में जो लड़ाई हुई थी तो इसमें इंडियन साइड की अगर बात करते हैं तो chief of the general staff of the Indian army थे बृज मोहन कौल, प्रेसिडेंट थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू और देखिए डिफेंस मिनिस्टर थे V K Krishna Menon, V K Krishna Menon और chief of the army staff of the Indian army कौन थे? तो जनरल प्राणनाथ थापर। तो देखिए ये chief of the army staff थे प्राणनाथ और chief of the general staff of the Indian army थे बृजमोहन। अब देखिए इसी तरह से पाकिस्तान की तरफ याद रखिए तो यहाँ पर आपको जो chief of the PLA staff थे लिउ रिक्विंग झांग झुआ, यहाँ field commander, Mao Zedong chairman of the Communist Party of the China, president of the People's Republic of China, यहाँ पर आपको इस तरह से याद रखना है। तो अब देखिए अलेक्जेंडर डिफीटेड, देखिए यहाँ आपको बैटल ऑफ हाइडेस्पिस, जो बैटल ऑफ हाइडेस्पिस हुआ था उसके बारे में आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि अलेक्जेंडर ने किसको हराया था बैटल ऑफ हाइडेस्पिस में, यानी कि हाइडेस्पिस की लड़ाई हुई थी तो किनके किनके बीच में हुई थी और सिकंदर ने उसको हरा दिया था। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ए, पोरस। तो यानी कि आपको देखिए ध्यान रखना है कि बैटल ऑफ हाइडेस्पिस हुआ था सिकंदर और पंजाब का शासक पोरस के बीच में, और सिकंदर ने पंजाब के शासक पोरस को हरा दिया था। और देखिए बैटल ऑफ जो हाइडेस्पिस है उसको झेलम के युद्ध या झेलम या वितस्ता के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, झेलम या वितस्ता के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। और देखिए जो सिकंदर की सेना, क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि सिकंदर की सेना किस नदी को पार करने से इनकार कर दिया था, तो ब्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया था सिकंदर की सेना। और देखिए सिकंदर की सेना का जो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सिकंदर के सेनापति कौन था? तो सेल्यूकस निकेटर था। सिकंदर का सेनापति सेल्यूकस निकेटर था। क्वेश्चन है कि बाई कैमरल लेजिस्लेचर मीन्स, यानी कि बाई कैमरल लेजिस्लेचर का मतलब क्या होता है, क्योंकि इसमें लोअर और अपर चैम्बर होते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा, lower and upper chamber present. तो देखिए यहाँ पर आपको अभी छह राज्य में यहाँ पर आपको बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में, जिसमें कि लेजिस्लेटिव काउंसिल है। तो इस तरह से और लेजिस्लेटिव असेंबली। क्वेश्चन है कि the article 343 of the Indian constitution is about, यानी कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के बारे में यहाँ पर आपको बताना है। तो आर्टिकल 343 क्या कहता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? तो Hindi as a official language के बारे में बताता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा, Hindi as a official language is mention in the article 343 of the Indian constitution. Question है कि where is the headquarter of the International Cricket Council, तो इसको शॉर्ट में बोला जाता है आईसीसी। तो आईसीसी का हेडक्वार्टर पूछा जा रहा है, तो इसका हेडक्वार्टर है दुबई में। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा, आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है। अब देखिए यहाँ पर आपको आईसीसी के बारे में जानना है, तो मोटो इसका है cricket for good. Cricket for good formation हुआ था फिफ्टींथ ऑफ जून 1909 में, यानी कि 1909 में। हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। मेंबरशिप अभी 105 है, ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। और देखिए चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं न्यूजीलैंड के, यानी कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अभी आईसीसी के चेयरमैन कौन है, तो ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड की, और सीईओ कौन है, तो मनु साहनी जो कि इंडिया से हैं। तो ध्यान रखिएगा CEO Manu Sawhney from India. Question है कि which among the following books is written by the Nelson Mandela. तो देखिए नेल्सन मंडेला इनमें से किस पुस्तक को लिखे हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। तो करेक्ट आंसर ए ध्यान रखिएगा, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। और इनको भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है 1990 में। 1990 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। और ये ओनली सेकंड पर्सन थे जो कि इंडिया के बाहर थे जिनको भारत रत्न मिला है। फर्स्ट पर्सन थे खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको 1987 में भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। और देखिए ये first president of South Africa भी थे और ये अपार्थाइड मूवमेंट के लीडर थे, अपार्थाइड मूवमेंट के लीडर थे और first president of South Africa थे। और अभी अगर बात किया जाए कि साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट कौन है, तो Cyril Ramaphosa. Cyril Ramaphosa is the current president of the South Africa. अब देखिए क्वेश्चन है कि Salzburg festival is held in which country. तो साल्जबर्ग जो महोत्सव है, फेस्टिवल है, वो किस देश में मनाया जाता है, तो ऑस्ट्रिया। करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा, ऑस्ट्रिया। तो ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना है और यहीं पर ओपेक ओपेक का मुख्यालय जो तेल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है उसका मुख्यालय वियना में है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के कैपिटल है। अब देखिए साल्जबर्ग फेस्टिवल 1920 में स्थापित संगीत और नाटक का एक प्रमुख त्यौहार है। यह ऑस्ट्रियाई शहर साल्जबर्ग में वुल्फगैंग अमाडेस मोजार्ट के जन्म स्थान पर प्रत्येक गर्मियों जुलाई के अंत में पाँच सप्ताह तक के लिए आयोजित किया जाता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। देखिए क्वेश्चन है कि birth rate in a country is defined as, यानी कि किसी देश में जन्म दर को परिभाषित कैसे किया जाता है? तो number of birth per thousand in one year. तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। तो देखिए बर्थ रेट इंडिया में बात किया जाए तो twenty point two birth per thousand population है और six point three death per thousand population है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि बर्थ रेट है number of birth per thousand in one year. Question है कि where is the Geysers, the world largest geothermal field containing a complex of the 22 geothermal power plant, यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा भूतापीय क्षेत्र द गीजर कहाँ स्थित है, जिसमें 22 भूतापीय ऊर्जा संयंत्र का परिसर स्थापित है। तो ये है आपको सैन फ्रांसिस्को यूएसए में। तो ध्यान रखिएगा सैन फ्रांसिस्को यूएसए में स्थित है। ये आपको द गीजर्स नाम से वर्ल्ड लार्जेस्ट जियोथर्मल फील्ड, जिसमें कि 22 जियोथर्मल पावर प्लांट स्थित है। तो ध्यान रखिएगा सैन फ्रांसिस्को में लोकेटेड है ये। उसके बाद क्वेश्चन है कि the real name of Dilip Kumar. तो देखिए दिलीप कुमार का नाम सबने सुना होगा, ये आपको दिलीप कुमार का फोटो है, लेकिन इनका वास्तविक नाम क्या है? तो वास्तविक नाम है मोहम्मद यूसुफ खान। करेक्ट आंसर यहाँ पर ए होगा। तो दिलीप कुमार का वास्तविक नाम है मोहम्मद यूसुफ खान और इनका जन्म 1922 में हुआ था, 1922 में, और इनको उन्नीस सौ इक्यानवे में 1991 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है और 1994 में इनको दादा साहब फाल्के अवार्ड मिल चुका है और अभी फिफ्टी फर्स्ट दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है रजनीकांत को। क्वेश्चन है कि the Gobi desert is one of the largest desert on earth, a part of it lies in which of the following countries, यानी कि गोबी रेगिस्तान पृथ्वी पर सबसे बड़े रेगिस्तानों में से एक है, तो इसका एक हिस्सा किस देश में है? तो इसका आपको करेक्ट आंसर क्या है, तो ये आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर मंगोलिया इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए जो बहुत सारे डेजर्ट है उसको मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको जिस जितने भी वर्ल्ड में डेजर्ट है, तो ये आप सहारा जो कि सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ये आपको साउथ यहाँ सॉरी अफ्रीका महादेश में है, जो नॉर्थ अफ्रीका में। उसका देखिए कालाहारी, नामीबिया, बोत्सवाना और साउथ अफ्रीका में यहाँ पर कालाहारी डेजर्ट है। उसका देखिए पेंटागन है, अटाकामा है। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। देखिए टकला मकान यहाँ पर आपको चाइना में है, गोबी डेजर्ट यहाँ पर चाइना मंगोलिया में है। तो इस तरह से इस, उसके बाद थार देखिए इंडिया पाकिस्तान ईरान क्षेत्र में है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट है तो इस तरह से सैंडेड डेजर्ट है, ये आपको ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन है कि which is the largest continent in the world, यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा महादेश कौन है? तो ये आपको एशिया करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए सभी महादेश के बारे में आपको बताता हूँ। तो सबसे फर्स्ट पे है एशिया। एशिया यहाँ पर आपको करेक्ट है, इसका स्क्वायर किलोमीटर एरिया भी देख सकते हैं। उसके बाद अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। यानी कि सबसे छोटा महादेश अगर पूछा जाए तो ऑस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर होगा। सबसे बड़ा एशिया देखिए एक क्रम में भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe और ऑस्ट्रेलिया। ये आपको एरिया कोई भी पूछने वाला नहीं है, बस इसका क्रम वाइज याद रख लीजिए। क्वेश्चन है कि Aurangzeb put his father under his under house arrest in Agra fort, यानी कि औरंगजेब का आपको पिता का नाम बताना है। तो औरंगजेब का पिता का नाम क्या था? तो शाहजहां। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा। तो औरंगजेब अपने पिता शाहजहां को आगरा फोर्ट में बंद कर दिया था, नजरबंद कर दिया था। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है कि the English defeated in the battle of Wandiwash, यानी कि जो बैटल ऑफ वांडीवास हुआ था, यानी कि वांडीवास की लड़ाई हुई थी, उसमें इंग्लिश ने किसको डिफीट किया था? तो इंग्लिश यहाँ पर डिफीट किया था फ्रेंच को। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा, यानी कि वांडीवास की लड़ाई 1760 में हुई थी। ध्यान रखिएगा 1760 ईस्वी में वांडीवास की लड़ाई हुई थी, जिसमें कि ब्रिटिश सेना ने ब्रिटिश सेना ने फ्रेंच सेना को हरा दिया था। और वांडीवास है कहाँ पर? तो एक आपको तमिलनाडु में देखने को मिलता है। तो तमिलनाडु में ही हुआ था battle of Wandiwash between British सेना एंड फ्रेंच सेना। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि 1760 में हुआ था बैटल ऑफ वांडीवास। क्वेश्चन है कि Pulitzer prize is given in the field of, यानी कि पुलित्जर प्राइज किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर प्राइज दिया जाता है in the field of journalism, यानी कि पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये पुरस्कार है। और 1917 से ये पुरस्कार जो है दिया जा रहा है, 1917 से ये पुरस्कार दिया जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा 1917 से पुरस्कार दिया जा रहा है। तो इसका देखिए करेक्ट आंसर होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा जर्नलिज्म, यानी कि 1917 से ये पुरस्कार दिया जा रहा है पुलित्जर प्राइज। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो देखिए 545 क्वेश्चन हो चुके हैं। इसी तरह से ये सीरीज जो है चलते रहेंगे जब तक एग्जाम नहीं आते या फिर जब तक 1000 क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हो जाते हैं। तो इस वीडियो को आप लाइक करिए और वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। सो थैंक यू गाइस, इस वीडियो में इतना ही।